एकदम गर्मा गर्म इसे बनाकर खाएंगे तो सब तरह के हलवे और खीर आप भूल जाएंगे। मुझे तो जब भी मीठा खाने का मन होता है ज़्यादातर मैं यही बनाती हूँ, क्योंकि इसे खाकर सेहत भी तंदुरुस्त रहती है। ये बनाने में भी इतना आसान होता है कि बस यूँ समझिए कि आधे घंटे में पूरी रेसिपी बनकर तैयार। और वहीं अगर आपने पहले से इसकी एक तैयारी करके रखी हो तो, तो बस 20 मिनट में आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं पूरे परिवार के लिए। इसे खास बनाने के लिए मैं इसमें कुछ और चीज़ें भी डालती हूँ, तो जब आप इसे मेरे तरीके से बनाकर खाएंगे तो सच में आप खाते ही रह जाएंगे। तो चलिए जल्दी से हम ये हमारी रेसिपी शुरू करते हैं। पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, eatyammiecious पर आपका स्वागत है। तो इसे मैं प्रेशर कुकर में बनाने वाली हूँ, आप चाहें तो इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं। तो कुकर में सबसे पहले हम एक टेबलस्पून देसी घी डाल देंगे और इसके साथ-साथ हम कुछ ड्राई फ्रूट्स यहाँ पर लेंगे। तो आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स यहाँ पर ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर सबसे पहले इसमें आधा कप फूल मखाना डाल दिया है। घी में हम इन्हें थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। तो ये मखाना को थोड़ी देर भून लेने के बाद इसी में हम काजू के टुकड़े और बादाम के टुकड़े डाल देंगे। मैंने यहाँ पर 8 से 10 बादाम काजू को टुकड़े करके इसमें डाल दिए हैं और इसी तरह से मैंने ये 1/4 कप जो सूखा नारियल होता है जिसे हम खोपरा बोलते हैं उसके पतले पतले स्लाइस निकाल कर लिए हैं। तो ये भी हम इन सब चीज़ों के साथ डालकर थोड़ा सा भून लेंगे। जब हम हल्का सा ड्राई फ्रूट्स को भून लेते हैं तो ये ज़्यादा क्रंची हो जाते हैं और इनका जो टेस्ट है वो बढ़ जाता है। तो यहाँ पर हल्का सा इनका कलर चेंज होने लगा है, बस इसी टाइम हम इन्हें निकाल कर प्लेट पर रख लेंगे। फिर एक बार कुकर को हम टिश्यू पेपर से साफ़ कर देंगे ताकि इसमें जो ड्राई फ्रूट्स के छोटे टुकड़े लगे हैं वो आगे इसमें जलेंगे नहीं, क्योंकि अब हमें इसमें भुनने वाला काम करना है। तो मैंने कुकर में ये 1/4 कप देसी घी और डाल दिया है। इसे हम देसी घी में ही बनाकर तैयार करेंगे। और फिर आप देखिए ये मैंने लिया है Daliya, इसे इंग्लिश में Broken Wheat कहा जाता है और Lapsi के नाम से भी इसे जाना जाता है। बाकी अलग-अलग जगहों पर इसको बहुत अलग-अलग नामों से भी बुलाते हैं। बेसिकली ये गेहूं के टुकड़े होते हैं जो कि सूजी से थोड़े ज़्यादा बड़ी साइज में होते हैं। और बस अब ये मैंने 1 कप लिया है, अच्छे से मैंने इसको साफ़ करके लिया है और इसकी अब हमें घी में अच्छे से भुनाई करनी है। तो लगातार चलाते हुए धीमी-धीमी आंच पर हम इसको भूनते रहेंगे। थोड़ी ही देर में आप देखेंगे कि जो Daliya है वो थोड़ा सा वाइट कलर का हो जाएगा, क्योंकि जो गेहूं के दाने के टुकड़े होते हैं इसमें वो थोड़े-थोड़े पॉपकॉर्न के जैसे इसमें फूलने लगते हैं। बस हमें इसको लगातार चलाते हुए अच्छा सा कलर आने तक भून लेना है।
Daliya को हम जितना अच्छे से भूनते हैं उतनी ही ज़्यादा अच्छी खुशबू इसकी दूर दूर तक फैलती है। Daliya को भूनने की खुशबू बहुत अच्छी आती है। यहाँ पर मैंने फ्रेश इसी टाइम Daliya को भून कर लिया है। आप चाहें तो पहले से Daliya को भून कर स्टोर करके रख सकते हैं और आगे जब भी आपको ये रेसिपी बनानी हो तो बस भुना हुआ Daliya आपको कुकर में डालना है और फिर पानी डाल देना है। ये मैंने अच्छे से Daliya को भून लिया है, आप देख सकते हैं कलर इसमें बहुत अच्छा आ गया है। तो अब हमने एक कप Daliya लिया है तो उसमें हम ये दो कप पानी डाल देंगे। पानी हमें उसी कप से नाप कर लेना है जिससे हमने Daliya को लिया है। तो ये दो कप पानी डाल दिया है, एक बार इसे अच्छे से मिला लेंगे और अब हमें गैस की आँच को मीडियम पर करना है और कुकर का ढक्कन लगाकर इसकी हम दो सीटी लगा लेंगे। जब तक Daliya पक रहा है तब तक हम दूसरी तरफ पतीले में डालेंगे ये एक कप गुड़। मैं जितना मैंने Daliya लिया है उतना ही मैंने ये गुड़ का पाउडर लिया है, क्योंकि Daliya में बिल्कुल भी मिठास नहीं होती है तो इसके बराबर ही हमें इसमें मीठा ऐड करना होता है। मीठे के लिए मैंने यहाँ पर गुड़ लिया है, लेकिन आप चाहें तो चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो गुड़ के इस पाउडर में हमें एक कप पानी डालकर अच्छे से इसे इस तरह से उबाल लेना है। जो गुड़ है वो अच्छे से इसमें मेल्ट हो जाना चाहिए। हमें इसकी चाशनी तार वाली नहीं बनानी है, बस इसको अच्छे से उबाल कर ले लेना है। तो ये बिल्कुल गुड़ का पानी तैयार है हमारा। अब जो कुकर है उसकी दो सीटी आने के बाद मैंने गैस की आंच को बंद कर दिया था और अब प्रेशर पूरा निकल जाने के बाद जब मैंने इसका ढक्कन खोला है तो आप देखिए Daliya बहुत अच्छे से पक गया है, एकदम खिला खिला हो रखा है, पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं बचा है और जो Daliya है वो अच्छे से पक भी गया है। मतलब कि जब हम इसमें मीठा डालेंगे तो जो Daliya है वो कच्चा बिल्कुल नहीं लगेगा। इसे बनाने का यही सही तरीका होता है कि पहले हमें Daliya को पका लेना है और फिर उसके बाद इसमें मीठा ऐड करना है, क्योंकि अगर Daliya को पकाने से पहले ही हम इसमें मीठा डाल देंगे तो जो इसमें गेहूँ के टुकड़े हैं, Daliya है, वो गलता नहीं है सही से और अंदर से वो थोड़ा-थोड़ा कच्चा रह जाता है। लेकिन जब आप इसे पहले इस तरह से पकाने के बाद बनाएंगे तो ये पूरी तरह से पक भी जाएगा और खाने में बहुत ज़्यादा Tasty भी लगेगा। अब बस ये जो हमने गुड़ वाला पानी बनाया है इसे हम छलनी से छान कर इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें मैं ये ख़ास चीज़ डालती हूँ जो कि है पोस्ता दाना, यानी कि खसखस। इंग्लिश में इन्हें पॉपी सीड्स कहा जाता है। ये छोटे-छोटे से दाने होते हैं, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद भी होते हैं और खाने में ये इसमें Tasty भी लगते हैं। तो एक से दो टेबल स्पून मैं इसमें ये हमेशा डालती हूँ, इससे खाना बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। फिर जो हमने सभी ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करके रखा है घी में, वो सारे हम इसमें डाल देंगे ताकि Daliya के साथ ये अच्छे से पक जाएंगे और इनमें भी गुड़ की मिठास आ जाएगी।
ये काफ़ी जल्दी से गुड़ का पानी अब्जॉर्ब कर लेता है, तकरीबन एक या दो मिनट लगते हैं इसमें और Daliya पूरा गुड़ का पानी पी जाता है। आप देखिए कुकर में बिल्कुल भी पानी नहीं है, बहुत थोड़ा सा बचा हुआ है जो कि अभी ही ये पी जाएगा। अब ये जो Meetha daliya होता है, कुछ लोग इसको थोड़ा सा लिक्विड साइड पर रखते हैं, मतलब कि इसको थोड़ा सा लिटपटा सा रखते हैं और फिर उसे खाते हैं। तो अगर आपको वैसे पसंद हो तो आप इसमें आधा कप पानी एक्स्ट्रा डाल सकते हैं। मुझे ये थोड़ा सा खिला खिला ज़्यादा पसंद है तो मैंने इसे इस तरह से बनाया है। अब इसमें बस फ्लेवर के लिए हम ये एक टीस्पून हरी इलायची का पाउडर डाल देंगे और ऊपर से इसके स्वाद को बढ़ाने के लिए मैं इसमें ये दो टेबल स्पून मिल्क पाउडर डाल देती हूँ। इसको जब हम इसमें डालते हैं तो दूध की कमी बिल्कुल भी महसूस नहीं होती है, क्योंकि हमने इसमें दूध का इस्तेमाल नहीं किया है, गुड़ डाला है, इसलिए हमने इसे पानी से बनाया है। लेकिन अब मिल्क पाउडर डालने से इसका जो टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा अच्छा आ जाता है। तो बस अब इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये फटाफट से हमारा गुड़ वाला Meetha daliya और बहुत ही ज़्यादा Tasty Lapsi बन करके तैयार है। तो बस अब इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। ये जो गुड़ वाला Meetha daliya होता है ये काफ़ी पुराने टाइम से सेहत के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा माना जाता है, क्योंकि इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू काफ़ी हाई होती है और डाइजेशन में ये बिल्कुल भी इशू क्रिएट नहीं करता है। तो छोटे बच्चे, बड़े बुज़ुर्ग, घर के लेडीज़, जेंट्स सभी इसे खा सकते हैं। और जो न्यू मदर्स होती है जिन्हें बेबी को फीड भी कराना होता है तो ये उन्हें भी बनाकर खिलाते हैं, जिससे कि वो बेबी के लिए भी अच्छा होता है और न्यू मदर्स के लिए भी अच्छा होता है। तो आप इसे ज़रूर बनाकर खाएं। कभी भी मीठा खाने का मन हो तो आप इसे बनाकर खा सकते हैं। गर्मा गर्म ये Lapsi या Meetha daliya गुड़ वाला खाने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो बस एक बार आप इसे मेरे तरीके से ज़रूर बनाकर देखिएगा और फिर अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तभी आप इसे लाइक करें और शेयर करें सभी के साथ और हमारे चैनल eatyammiecious को प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको मेरी ऐसी ही रेसिपीज़ देखने को मिलती रहें। और नए रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्द ही मिलते हैं। टिल then enjoy this मीठा मीठा gud wala daliya and thanks for watching eatyammiecious.